राश्पति पूतीन, सम्मानित अतिजीकन, नमस्कार, मुझे खुशी है कि वल्दी वस्तोक में आउजित किया जा रहा है सात्वे इस्टन इकनमिक फोरम में आपसे वर्च्वल रूप से जुढने का मोका मिला। इसी महिने वलादी वस्तोक में भारत के कंसलेट की स्थापना के 30 वर्ष पूरे हो रहे हैं। इस सहर में कंसलेट खोलने वाला पहला देश भारत ही था। और तब से यह शहर हमारे समंधों के कई माइस्टोन का साक्षी रहा है। Friends, 2015 में स्थापित किया गया यह फोरम आज रश्यन फारिष के विकास में अंतराश्य सहयोग का एक प्रमूख वैस्ट्रिक मंच बन गया है। इसके लिए मैं राश्पति पुतीन की दुरदर्शिता का अभिनंदन करता हूं और उन्हें बधाई भी देता हूं। 2019 में मुझे इस फोरम में रूबरू हिस्सा लेने का मोखा मिला था। उस समय हमने भारत की एक्ट फार इस नीति की गोश्णा की थी। और परणाम स्वरू रश्यन फारिस के साथ विभिन्दक शेत्रों में भारत का सहयोग बढ़ा है। आज यह नीति भारत और रूस की स्पेशल एंड प्रिविलेज स्ट्रेजिक पार्टरशिप की एक प्रमुक्स तंब बन गई है। फ्रेंड्स चाहे हम इंटरनेस्ट्रल नौर्ड साउथ कोरिडोर की बात करें। चिन्य वल्दी वस्तोक मेरिटाइम कोरिडोर की या नौर्दन सी रूट की भविश्य में। कनेक्टिविटी हमारे समंधों के विकास में महत्वपूर्ण भूमी का निभाएगी। भारत आर्केटिक विश्यों पर रुस्के साथ अपनी भागीदारी को मजबूत करने के लिए इच्छुक है। उर्जा के खेत्र में भी सहयोग की अपार संभावनाय है। उर्जा के साथ साथ भारत में फार्बा और डाइमन्स के खेत्रों में भी रुष्यन फारिस के महत्वपूर्ण निवेश किये हैं। रूस कोकिंग कोल की सप्लाई के माध्यम से भारतिय स्टील इंडिस्ट्री के लिए एक महत्वपूर्ण भागिदार बन सकता है। हमारे बीच टाइलेंट की मोबिलीटी में भी अच्छा सहयोग बन सकता है। भारतिय प्रतिभा ने विश्व के कई साधन संपनक्षेत्रों के विकास में योगदान दिया है। मुझे विश्वास हैं कि भारतियों की प्रतिभा और प्रफेशनलिजम से रुष्यन फारिस में तेजी से विकास आ सकता है। फ्रेंड्स, भारत के प्राचिन सिध्धांत वसुधैव कुटुम कमनेह में विश्व को एक परिवार के रूप में देखना सिखाया है। आज के ग्लोबलाइज वर्ल्ड में विश्व के किसी एक हिस्से की घटनाएं पूरे विश्व पर प्रभाव पैदा करती है। यूक्रेन संगर्ष और कोविड महमारी से ग्लोबल सप्लाइज चेंज पर बड़ा असर पड़ा है। फूड ग्रेंग, फर्टिलाइजर और फ्यूइल की कमी ही विकासिल देशों के लिए बड़ी चिंता की विश्व है। यूक्रेन संगर्ष की सुरुवात से ही हमने डिप्लोमसी और डायलोग का मार्ग अपनाने की आवश्रक्ता पर जोर दिया है। हम इस संगर्ष को समाप्त करने के लिए सभी शांतिपूर्ण प्रयासों का समर्थन करते हैं। इस सम्मन में हम अनाज और फर्टिलाइजर के सुरक्षित निर्यात समंदित हाल की सहमती का स्वाध़ भी करते हैं। मैं एक बार फिर राश्पति पूतीन का धन्यवाद करता हूँ कि उन्होंने मुझे इस फोरम को सम्मोधित करने का आउसर दिया। और इस फोरम में उपस्तित सभी भागिदारों को हारदिक शुब कामनाय देता हूँ। बहुत बहुत धन्यवाद। राश्पति पूतीन, सम्मानित अतिजीगान, नमस्कार। मुझे खुशी है कि वल्दीप अस्तोक में आउजित किया जा रहा है सात्वे इस्टन इकन्मिक फोरम में आपसे वर्च्वल रूप से जुणने का मौका मिला। इसी महिने व्लादी वस्तोक में भारत के कांसुलेट की स्थापना के तीस वर्च पूरे हो रहे हैं। इस शहर में कांसुलेट खोलने वाला पहला देश भारत ही था। और तब से यह शहर हमारे समंधों के कई मालस्टोन का साक्षी रहा है। फ्रेंट्स, 2015 में स्थापित किया गया यह फोरम, आज रश्यन फारिस के विकास में अंतराश्टिय सहयोग का एक प्रमूख वैश्विक मंच बन गया है। इसके लिए मैं राश्पति पूतीन की दुरदर्शिता का अभिनंदन करता हूं और उन्हें बधाई भी देता हूं। 2019 में मुझे इस फोरम में रूबरू हिस्सा लेने का मोका मिला था। उस समय हमने भारत की एक्ट फार इस नीति की गोश्णा की थी। और परणाम स्वरू रश्यन फार इस के साथ विभिन्नक शेत्रों में भारत का सहयोग बढ़ा है। आज यह नीति भारत और रूस की स्पेशल और प्रिविलेज स्ट्रेटेजिक पार्टरशिप की एक प्रमुख स्तंब बन गई है। Friends, चाहे हम International North-South Corridor की बात करें, चिन्ने वल्दी वस्तोक Maritime Corridor की या Northern Sea Route की भविश्च में, Connectivity हमारे समंधों के विकास में महत्वपूर्ण भूमी का निभाएगी। भारत आर्केटीक विश्वों पर रूस के साथ अपनी भागीदारी को मजबूत करने के लिए इच्छुक है। उर्जा के खेत्र में भी सहयोग की अपार संभावनाएं हैं। उर्जा के साथ साथ भारत में फार्बा और डाइमेंड्स के खेत्रों में भी रश्यन फारिस के महत्वपूर्ण निवेश किये हैं। रूस कोकिंग कोल की सप्लाई के माध्यम से भारतिय स्टील इंडस्ट्री के लिए एक महत्वपूर्ण भागिदार बन सकता है। हमारे बीच टाइलेंट की मोबिलिटी में भी अच्छा सहयोग बन सकता है। भारतिय प्रतिभौा ने विश्व के कई साधन संपनक्षेत्रों के विकास में योगडान दिया। मुझे विश्वात है कि भारतियों की प्रतिभा और प्रोफिश्णलिजम से रश्यन फारिस में तेजी से विकास आ शकता है। फ्रेंड्स, भारत के प्राचिन सिध्धाम्त वसुधैव कुटुम कमनेह में विश्व को एक परिवार के रूप में देखना सिखाया है। आज के ग्लोबलाइज वर्ल्ड में विश्व के किसी एक हिस्से की घटनाएं पूरे विश्व पर प्रभाव पैदा करती हैं। यूक्रेन संगर्ष और कोविड महमारी से ग्लोबल सप्लाइज चेंज पर बड़ा असर पड़ा है। फूड ग्रेंग, फटिलाइजर और फ्यूइल की कमी विकांसिल देशों के लिए बड़ी चिंता की विश्व है। यूक्रेन संगर्ष की सुरुवात से ही हमने डिप्लोमसी और डायलोग का मार्ग अपनाने की आवश्रक्ता पर जोर दिया है। हम इस संगर्ष को समाप्त करने के लिए सभी शांतिप्रूण प्रयासों का समर्थन करते हैं। इस सम्मन में हम अनाज और फटिलाइजर के सुरक्षित निर्याथ समंदित हाल की सहमति का स्वाध़ भी करते हैं। मैं एक बार फिर राश्पति पुतीन का धन्यवाद करता हूं कि उन्होंने मुझे इस फोरम को सम्मोधित करने का आउसर दिया। और इस फोरम में उपस्तित सभी भागिदारों को हारदिक शुब कामनाई देता हूं। बहुत बहुत धन्यवाद। राश्पति पुतीन सम्मानित अतिजिकन नमस्कार। मुझे खुशी है कि वालदीव वस्तोक में आउजित किया जा रहा है साथवे इस्टन इकन्मिक फोरम में आपसे वर्च्वल रूप से जुणने का मोका मिला। इसी महिने व्लादी वस्तोक में भारत के कांसुलेट की स्थापना के तीस वर्च पूरे हो रहे है। इस सहर में कांसुलेट खोलने वाला पहला देश भारत ही था। और तब से यह शहर हमारे समंधों के कई माइस्टोन का साक्षी रहा है। फ्रेंट्स, 2015 में स्थापित किया गया यह फोरम, आज रश्यन फारिस के विकास में अंतराश्य सहयोग का एक प्रमूख वैश्विक मंच बन गया है। इसके लिए मैं राश्पति पुतीन की दुरदर्शिता का अभिनंदन करता हूं और उन्हें बधाई भी देता हूं। 2019 में मुझे इस फोरम में रूबरू हिस्सा लेने का मोका मिला था। उस समय हमने भारत की एक फार इस नीती की गोश्णा की थी। और परणाम स्वरू रश्यन फार इस के साथ विबिन्दक शेत्रों में भारत का सहयोग बढ़ा है। आज यह नीती भारत और रूस की स्पेशल एंड प्रिविलेज स्ट्रेजिक पार्टरशिप की एक प्रमुक्स तंब बन गई है। फ्रेंड्स चाहे हम इंटरनेस्ट्रल नौर्ड साउथ कोरिडोर की बात करें। चिन्ने वल्दी वस्तोक मेरिटाइम कोरिडोर की या नौर्दन सी रूट की भविश्य में। कनेक्टिविटी हमारे समंधों के विकास में महत्वपूर्ण भूमी का निभाएगी। भारत आर्केटिक विश्यों पर रूस के साथ अपनी भागीदारी को मजबूत करने के लिए इच्छुक है। उर्जा के खेत्र में भी सहयोग की अपार संभावनाएं हैं। उर्जा के साथ साथ भारत में फार्बा और डाइमेंड्स के खेत्रों में भी रुष्यन फारिस के महत्वपूर्ण निवेश किये हैं। रूस कोकिंग कोल की सप्लाई के माध्यम से भारतिय स्टील इंडस्ट्री के लिए एक महत्वपूर्ण भागिदार बन सकता है। हमारे बीच टाइलेंट की मोबिलीटी में भी अच्छा सहयोग बन सकता है। भारतिय प्रतिभा ने विश्व के कई साधन संपनक्षेत्रों के विकास में योगदान दिया है। मुझे विश्वास हैं कि भारतियों की प्रतिभा और प्रफेशनलिजम से रुष्यन फारिस में तेजी से विकास आ सकता है। Friends, भारत के प्राचिन सिध्धांत वसुधैव कुटुम कमनेह में विश्व को एक परिवार के रूप में देखना सिखाया है। आज के ग्लोबलाइज वर्ल्ड में विश्व के किसी एक हिस्से की घटनाए पूरे विश्व पर प्रभाव पैदा करती है। चिंता की विश्व है। युक्रेन संगर्ष की सुरुवात से ही हमने डिप्लोमसी और डायलोग का मार्ग अपनाने की आवश्रक्ता पर जोर दिया है। हम इस संगर्ष को समाप्त करने के लिए सभी शांति पूर्ण प्रयासों का समर्थन करते हैं। इस संगर्ष में हम अनाज और फर्टिलाइजर के सुरक्षित निर्यात समंदित हाल की सहमति का स्वाध़ भी करते हैं। मैं एक बार फिर राश्पति पूतीन का धन्यवाद करता हूं कि उन्हों ने मुझे इस फोरम को सम्मोधित करने का आउसर दिया। और इस फोरम में उपस्तित सभी भागिदारों को हारदिक शुब कामनाय देता हूं। बहुत बहुत धन्यवाद। राश्पति पूतीन, सम्मानित अतिजीगान, नमस्कार। मुझे खुशी है कि वल्दी वस्तोक में आउजित किया जा रहा है साथवे इस्टन इकन्मिक फोरम में आपसे वर्च्वल रूप से जुणने का मोका मिला। इसी महिने व्लादी वस्तोक में भारत के कांसुलेट की स्थापना के तीस वर्च पूरे हो रहे हैं। इस शहर में कांसुलेट खोलने वाला पहला देश भारत ही था। और तब से यह शहर हमारे समंधों के कई माइस्टोन का साक्षी रहा है। फ्रेंट्स, 2015 में स्थापित किया गया यह फोरम, आज रश्यन फारिस के विकास में अंतराश्य सहयोग का एक प्रमूख वैश्विक मंच बन गया है। इसके लिए मैं राश्पति पुतीन की दुरदर्शिता का अभिनंदन करता हूं और उन्हें बधाई भी देता हूं। 2019 में मुझे इस फोरम में रूबरू हिस्सा लेने का मोखा मिला था। उस समय हमने भारत की एक फार इस नीती की गोश्णा की थी। और परणाम स्वरू रश्यन फार इस के साथ विबिन्नक शेत्रों में भारत का सहयोग बढ़ा है। आज यह नीती भारत और रूस की स्पेशल एंड प्रिविलेज स्ट्रेटेजिक पार्टरशिप की एक प्रमुक्स तंब बन गई है। Friends, चाहे हम International North-South Corridor की बात करें, चिन्ने वल्दी वस्तोक Maritime Corridor की या Northern Sea Route की भविश में, Connectivity हमारे समंधों के विकास में महत्वपूर्ण भूमी का निभाएगी। भारत आर्केटीक विशहों पर रूस के साथ अपनी भागीदारी को मजबूत करने के लिए इच्छुक है। उर्जा के खेत्र में भी सहयोग की अपार संभावनाएं हैं। उर्जा के साथ साथ भारत में फार्बा और डाइमेंड्स के खेत्रों में भी रश्यन फारिस के महत्वपूर्ण निवेश किये हैं। रूस कोकिंग कोल की सप्लाई के माध्यम से भारतिय स्टील इंडस्टी के लिए एक महत्वपूर्ण भागिदार बन सकता है। हमारे बीच टाइलेंट की मोबिलिटी में भी अच्छा सहयोग बन सकता है। भारतिय परतिभा ने विश्व के कई साधन संपनक्षेत्रों के विकास में योगदान दिया है। मुझे विष्वास हैं कि भारतियों की प्रतिभा और प्रोफेश्नलिजिम से रश्यन फारिस में तेजी से विकास आ सकता है। फ्रेंड्स, भारत के प्राचिन सिध्धाम्त वसुधैव कुटुम कमनेह में विश्व को एक परिवार के रूप में देखना सिखाया है। आज के ग्लोबलाइज वर्ल्ड में विश्व के किसी एक हिस्से की घटनाए पूरे विश्व पर प्रभाव पैदा करती है। यूक्रेन संगर्ष और कोविड महमारी से ग्लोबल सप्लाइज चेंज पर बड़ा असर पड़ा है। फूड ग्रेंग, फर्टिलाइजर और फ्यूल की कमी ही विकांसिल देशों के लिए बड़ी चिंता की विश्व है। यूक्रेन संगर्ष की सुरुवात से ही हमने डिप्लोमसी और डायलोग का मार्ग अपनाने की आवश्रक्ता पर जोर दिया है। हम इस संगर्ष को समाप्त करने के लिए सभी शांतिपूर्ण प्रयासों का समर्थन करते हैं। इस सम्मन में हम अनाज और फर्टिलाइजर के सुरक्षित निर्याथ समंदित हाल की सहमति का स्वाध़ भी करते हैं। मैं एक बार फिर राश्पति पूतीन का धन्यवाद करता हूं कि उन्होंने मुझे इस फोरम को सम्मोधित करने का आउसर दिया। और इस फोरम में उपस्तित सभी भागिदारों को हारदिक शुब कामनाय देता हूं। बहुत बहुत धन्यवाद। राश्पति पूतीन, सम्मानित अतिजीगान, नमस्कार। मुझे खुशी है कि वालदीव वस्तोक में आउजित किया जा रहा है सात्वे इस्टन इकन्मिक फोरम में आपसे वर्च्वल रूप से जुणने का मोका मिला। इसी महिने व्लादी वस्तोक में भारत के कांसुलेट की स्थापना के तीस वर्च पूरे हो रहे हैं। इस सहर में कांसुलेट खोलने वाला पहला देश भारत ही था। और तब से यह शहर हमारे समंधों के कई माइस्टोन का साक्षी रहा है। फ्रेंट्स, 2015 में स्थापित किया गया यह फोरम, आज रश्यन फारिस के विकास में अंतराश्य सहयोग का एक प्रमूख वैश्विक मंच बन गया है। इसके लिए मैं राश्पति पुतीन की दुरदर्शिता का अभिनंदन करता हूं और उन्हें बधाई भी देता हूं। 2019 में मुझे इस फोरम में रूबरू हिस्सा लेने का मोका मिला था। उस समय हमने भारत की एक फार इस नीती की गोश्णा की थी। और परणाम स्वरू रश्यन फार इस के साथ विभिन्नक्षेत्रों में भारत का सहयोग बढ़ा है। आज यह नीती भारत और रूस की स्पेशल एंड प्रिविलेज स्ट्रेजिक पार्टरशिप की एक प्रमुक्स तंब बन गई है। फ्रेंड्स चाहे हम इंटरनेस्ट्रल नौर्ड साउथ कोरिडोर की बात करें। चिन्य वल्दी वस्तोक मेरिटाइम कोरिडोर की या नौर्दन सी रूट की भविश्य में। कनेक्टिविटी हमारे समंधों के विकास में महत्वपूर्ण भूमी का निभाएगी। भारत आर्केटीक विश्यों पर रुस के साथ अपनी भागीदारी को मजबूत करने के लिए इच्छुक है। उर्जा के खेत्र में भी सहयोग की अपार संभावनाएं हैं। उर्जा के साथ साथ भारत में फार्बा और डाइमेंड्स के खेत्रों में भी रश्यन फारिस के महत्वपूर्ण निवेश किये हैं। रूस कोकिंग कोल की सप्लाई के माध्यम से भारतिय स्टील इंडस्टी के लिए एक महत्वपूर्ण भागिदार बन सकता है। हमारे बीच टाइलेंट की मोबिलिटी में भी अच्छा सहयोग बन सकता है। भारतिय प्रतिभा ने विश्व के कई साधन संपनक्षेत्रों के विकास में योगदान दिया है। मुझे विश्वास है कि भारतियों की प्रतिभा और प्रोफेश्नलिजम से रश्यन फारिस में तेजी से विकास आ सकता है। फ्रेंड्स भारत के प्राचिन सिध्धांत वसुधैव कुटुम कमनेह में विश्व को एक परिवार के रूप में देखना सिखाया है। आज के ग्लोबलाइज वर्ल्ड में विश्व के किसी एक हिस्से की घटनाए पूरे विश्व पर प्रभाव पैदा करती है। यूक्रेन संगर्ष और कोविड महमारी से ग्लोबल सप्लाइज चेंज पर बड़ा असर पड़ा है। फूड ग्रेंग, फटिलाइजर और फ्यूइल की कमी विकांसिल देशों के लिए बड़ी चिंता की विश्व है। यूक्रेन संगर्ष की शुरुवात से ही हमने डिप्लोमसी और डायलोग का मार्ग अपनाने की आवश्रक्ता पर जोर दिया है। हम इस संगर्ष को समाप्त करने के लिए सभी शांतिपूर्ण प्रयासों का समर्थन करते हैं। इस सम्मन में हम अनाज और फटिलाइजर के सुरक्षित निर्याथ समंदित हाल की सहमति का स्वाध़ भी करते हैं। मैं एक बार फिर राश्पति पूतीन का धन्यवाद करता हूं कि उन्होंने मुझे इस फोरम को सम्मोधित करने का आउसर दिया। और इस फोरम में उपस्तित सभी भागिदारों को हारदिक शुब कामनाय देता हूं। बहुत बहुत धन्यवाद। राश्पति पूतीन, सम्मानित अतिजीगान, नमस्कार। मुझे खुशी है कि वल्दी वस्तोक में आउजित किया जा रहा है साथवे इस्टन इकन्मिक फोरम में आपसे वर्च्वल रूप से जुणने का मोका मिला। इसी महिने वलादी वस्तोक में भारत के कांसुलेट की स्थापना के तीस वर्च पूरे हो रहे हैं। इस सहर में कांसुलेट खोलने वाला पहला देश भारत ही था। और तब से यह शहर हमारे समंधों के कई माइस्टोन का साक्षी रहा है। फ्रेंट्स, 2015 में स्थापित किया गया यह फोरम, आज रश्यन फारिस के विकास में अंतराश्य सहयोग का एक प्रमूख वैश्विक मंच बन गया है। इसके लिए मैं राश्पति पुतीन की दुरदर्शिता का अभिनंदन करता हूं और उन्हें बधाई भी देता हूं। 2019 में मुझे इस फोरम में रूबरू हिस्सा लेने का मोखा मिला था। उस समय हमने भारत की एक्ट फार इस नीती की गोश्णा की थी। और परणाम स्वरू रश्यन फार इस के साथ विभिन्नक्षेत्रों में भारत का सहयोग बढ़ा है। आज यह नीती भारत और रूस की स्पेशल और प्रिविलेज स्ट्रेटेजिक पार्टरशिप की एक प्रमुख स्तंब बन गई है। Friends, चाहे हम International North-South Corridor की बात करें, चिन्ने वल्दी वस्तोक Maritime Corridor की या Northern Sea Route की भविश्च में, Connectivity हमारे समंधों के विकास में महत्वपूर्ण भूमी का निभाएगी। भारत आर्केटीक विशों पर रूस के साथ अपनी भागीदारी को मजबूत करने के लिए इच्छुक है। उर्जा के खेत्र में भी सहयोग की अपार संभावनाएं हैं। उर्जा के साथ साथ भारत में फार्बा और डाइमेंड्स के खेत्रों में भी रश्यन फारिस के महत्वपूर्ण निवेश किये हैं। रूस कोकिंग कोल की सप्लाई के माध्यम से भारतिय स्टील इंडस्ट्री के लिए एक महत्वपूर्ण भागिदार बन सकता है। हमारे बीच टाइलेंट की मोबिलिटी में भी अच्छा सहयोग बन सकता है। भारतिय प्रतिभः ने विष्वके कई साधन संपनक्षेत्रों के विकास में योगदान दिया है। मुझे विश्वास हैं कि भारतियों की प्रतिभा और प्रफिशनलिजम से रश्यन फारिस में तेजी से विकास आ सकता है। फ्रेंड्स, भारत के प्राचिन सिध्धाम्त वसुधैव कुटुम कमनेह में विश्व को एक परिवार के रूप में देखना सिखाया है। आज के ग्लोबलाइज वर्ल्ड में विश्व के किसी एक हिस्से की घटनाए पूरे विश्व पर प्रभाव पैदा करती है। यूक्रेन संगर्ष और कोविड महमारी से ग्लोबल सप्लाइज चेंज पर बड़ा असर पड़ा है। फूड ग्रेंग, फॉर्टिलाइजर और फ्यूइल की कमी विकांसिल देशों के लिए बड़ी चिंता की विश्व है। यूक्रेन संगर्ष की सुरुवात से ही हमने डिप्लोमसी और डायलोग का मार्ग अपनाने की आवश्रक्ता पर जोर दिया है। हम इस संगर्ष को समाप्त करने के लिए सभी शांतिप्रून प्रयासों का समर्थन करते हैं। इस सम्मन में हम अनाज और फॉर्टिलाइजर के सुरक्षित निर्याथ समंदित हाल की सहमति का स्वाध़ भी करते हैं। मैं एक बार फिर राश्पति पुतीन का धन्यवाद करता हूं कि उन्होंने मुझे इस फॉर्ण को सम्मोधित करने का आउसर दिया। और इस फॉर्ण में उपस्तित सभी भागिदारों को हारदिक शुपकामनाय देता हूं। बहुत बहुत धन्यवाद। राश्पति पुतीन सम्मानित अतिजीकन नमस्कार। मुझे खुशी है कि वल्दी वस्तोक में आउजित किया जा रहा है सात्वे इस्टन इकनमिक फोरम में आपसे वर्च्वल रूप से जुणने का मोका मिला। इसी महिने वल्दी वस्तोक में भारत के कांसुलेट की स्थापना के तीस वर्च पूरे हो रहे हैं। इस शहर में कांसुलेट खोलने वाला पहला देश भारत ही था। और तब से यह शहर हमारे समंधों के कई माइल स्टोन का साक्षी रहा है। फ्रेंट्स 2015 में स्थापित किया गया यह फोरम आज रश्यन फारिस के विकास में अंतराश्य सहयोग का एक प्रमूख वैश्विक मंच बन गया है। इसके लिए मैं राश्पति पुतीन की दुरदर्शिता का अभिनंदन करता हूं और उन्हें बधाई भी देता हूं। 2019 में मुझे इस फोरम में रूबरू हिस्सा लेने का मोखा मिला था। उस समय हमने भारत की एक्ट फार इस नीती की गोश्णा की थी। और परणाम स्वरू रश्यन फारिस के साथ विबिन्नक शेत्रों में भारत का सहयोग बढ़ा है। आज यह नीती भारत और रूस की स्पेशल एंड प्रिविलेज स्ट्रेजिक पार्टरशिप की एक प्रमुक्स तंब बन गई है। फ्रेंड्स चाहे हम इंटरनेश्ट्रल नौर्ड साउथ कोरिडोर की बात करें। चिन्य वल्दी वस्तोक मेरिटाइम कोरिडोर की या नौर्दन सी रूट की भविश्च में कनेक्टिविटी हमारे समंधों के विकास में महत्वपूर्ण भूमी का निभाएगी। भारत आर्केटिक विश्वों पर रुस के साथ अपनी भागीदारी को मजबूत करने के लिए इच्छुक है। उर्जा के खेत्र में भी सहयोग की अपार संभावनाय है। उर्जा के साथ साथ भारत में फार्बा और डाइमर्ट्स के खित्रों में भी रश्यन फारिस के महत्वपूर्ण निवेश किये हैं। रूस कोकिंग कोल की सप्लाई के माध्यम से भारतिय स्टील इंडिस्ट्री के लिए एक महत्वपूर्ण भागिदार बन सकता है। हमारे बीच टैलेंट की मोबिलिटी में भी अच्छा सहयोग बन सकता है। भारतिय प्रतिभा ने विश्व के कई साधन संपनक्षेत्रों के विकास में योगदान दिया है। मुझे विश्वास है कि भारतियों की प्रतिभा और प्रफेश्नलिजम से रश्यन फारिस में तेजी से विकास आ सकता है। फ्रेंड्स, भारत के प्राचिन सिध्धाम्त वसुधैव कुटुम कम ने हमें विश्व को एक परिवार के रूप में देखना सिखाया है। आज के ग्लोबलाइज वर्ल्ड में विश्व के किसी एक हिस्से की घटनाएं पूरे विश्व पर प्रभाव पैदा करती हैं। महमारी से ग्लोबल सप्लाइज चेंज पर बड़ा असर पड़ा है। फूड ग्रेंग, फटिलाइजर और फ्यूएल की कमी विकांसिल देशों के लिए बड़ी चिंता की विश्य है। युक्रेन संगर्ष की सुरुवात से ही हमने डिप्लोमसी और डायलोग का मार्ग अपनाने की आवश्यक्ता पर जोर दिया है। हम इस संगर्ष को समाप्त करने के लिए सभी शांतिप्रुण प्रयासों का समर्थन करते हैं। इस सम्मद में हम अनाज और फर्टिलाइजर के सुरक्षित निर्याथ समंदित हाल की सहमति का स्वाध़ भी करते हैं। मैं एक बार फिर राश्पति पुतीन का धन्यवात करता हूं कि उन्होंने मुझे इस फोरम को सम्मोदित करने का आवसर दिया। और इस फोरम में उपस्तित सभी भागिदारों को हार्दिक शुबकामनाय देता हूं। बहुत बहुत धन्यवाद। राश्पति पूतीन सम्मानित अतिजीगान नमस्कार। मुझे खुशी है कि वल्दी वस्तोक में आवजित किया जा रहा है सात्वे इस्टन एकनमिक फोरम में आपसे वर्च्वल रूप से जुणने का मोका मिला। इसी महिने व्लादी वस्तोक में भारत के कांसुलेट की स्थापना के तीस वर्च पूरे हो रहे हैं। इस सहर में कांसुलेट खोलने वाला पहला देश भारत ही था। और तब से यह शहर हमारे समंधों के कई मालस्टोन का साक्षी रहा है। फ्रेंट्स, 2015 में स्थापित किया गया यह फोरम, आज रश्यन फारिस के विकास में अंतराश्ट्य सहयोग का एक प्रमूख वैस्ट्रिक मंच बन गया है। इसके लिए मैं राश्पति पूतीन की दुरदर्शिता का अभिनंदन करता हूं और उन्हें बधाई भी देता हूं। 2019 में मुझे इस फोरम में रूबरू हिस्सा लेने का मोका मिला था। उस समय हमने भारत की एक्ट फारिस्ट नीति की गोश्णा की थी। और परणाम स्वरू रश्यन फारिस्ट के साथ विभिन्नक शेत्रों में भारत का सहयोग बढ़ा है। आज यह नीति भारत और रूस की स्पेशल और प्रिविलेज स्ट्रेटेजिक पार्टरसिप की एक प्रमुख स्तंब बन गई है। फ्रेंड्स चाहे हम इंटरनेस्ट्रल नौर्ड साउथ कोरिडोर की बात करें। चिन्य वल्दी वस्तोक मरिटाइम कोरिडोर की या नौर्दन सी रूट की भविश्य में। कनेक्टिविटी हमारे समंधों के विकास में महत्वपूर्ण भूमी का निभाएगी। भारत आर्केटिक विश्यों पर रुष्य के साथ अपनी भागीदारी को मजबूत करने के लिए इच्छुक है। उर्जा के खेत्र में भी सहयोग की अपार संभावनाएं हैं। उर्जा के साथ साथ भारत में फार्बा और डाइमंड्स के खेत्रों में भी रुष्यन फारिस के महत्वपूर्ण निवेश किये हैं। रूस कोकिंग कोल की सप्लाई के माध्यम से भारतिय स्टील इंडस्ट्री के लिए एक महत्वपूर्ण भागिदार बन सकता है। हमारे बीच टाइलेंट की मोबिलिटी में भी अच्छा सहयोग बन सकता है। भारतिय प्रतिभा ने विश्व के कई साधन संपनक्षेत्रों के विकाष में योगदान दिया है। मुझे विश्वास हैं कि भारतियों की प्रतिभा और प्रफेश्चनलिजम से रुश्यन फारिस में तेजी से विकास आ सकता है। फ्रेंड्स, भारत के प्राचिन सिध्धाम्त वसुधैव कुटुम कमनेह में विश्व को एक परिवार के रूप में देखना सिखाया है, आज के एक ग्लोबलाइज वर्ल्ड में विश्व के किसी एक हिस्से की घटनाए पूरे विश्व पर प्रभाव पैदा करती हैं, यूक्रेन संगर्ष और कोविड महमारी से ग्लोबल सप्लाइज चेंज पर बड़ा असर पड़ा है, फूड ग्रेंग, फर्टिलाइजर और फ्यूइल की कमी विकांसिल देशों के लिए बड़ी चिंता की विश्व है, यूक्रेन संगर्ष की शुरुवात से ही हमने डिप्लोमसी और डायलोग का मार्ग अपनाने की आवश्रक्ता पर जोर दिया है, हम इस संगर्ष को समाप्त करने के लिए सभी शांतिपून प्रयासों का समर्थन करते हैं, इस सम्मन में हम अनाज और फर्टिलाइजर के सुरक्षित निर्याथ समंदित हाल की सहमती का स्वाध़ भी करते हैं, मैं एक बार फिर राश्पति पूतीन का धन्यवाद करता हूँ कि उन्होंने मुझे इस फोरम को सम्मोधित करने का आउसर दिया, और इस फोरम में उपस्तित सभी भागिदारों को हारदिक शुब कामनाय देता हूँ, बहुत बहुत धन्यवाद, राश्पति पूतीन, सम्मानित अतिजीकन, नमस्कार, मुझे खुशी है कि वल्दी वस्तोक में आउजित किया जा रहा है साथवे इस्टन इकन्मिक फोरम में आपसे वर्चुल रूप से जुणने का मोका मिला, इसी महिने वल्दी वस्तोक में भारत के कांसुलेट की स्थापना के तीस वर्च पूरे हो रहे हैं, इस सहर में कांसुलेट खोलने वाला पहला देश भारत ही था और तब से यह शहर हमारे समंधों के कई माइस्टोन का साक्षी रहा है, फ्रेंट्स, 2015 में स्थापित किया गया यह फोरम, आज रश्यन फारिस के विकास में अंतराश्य सहयोग का एक प्रमूख वैस्ट्रिक मंच बन गया है, इसके लिए मैं राश्पति पुतीन की दुरदर्शिता का अभिनंदन करता हूं और उन्हें बधाई भी देता हूं, 2019 में मुझे इस फोरम में रूबरू हिस्सा लेने का मोका मिला था, उस समय हमने भारत की एक फार इस नीती की गोश्णा की थी, और परणाम स्वरू रश्यन फार इस के साथ विबिन्दक शेत्रों में भारत का सहयोग बढ़ा है, आज यह नीती भारत और रूस की स्पेशल एंड प्रिविलेज स्ट्रेजिक पार्टरशिप की एक प्रमुक्स तंब बन गई है, फ्रेंड्स, चाहे हम इंटरनेस्ट्रल नौर्ड साउथ कोरिडोर की बात करें, चिन्य वल्दी वस्तोक मेरिटाइम कोरिडोर की या नौर्दन सी रूट की भविश्य में, कनेक्टिविटी हमारे समंधों के विकास में महत्वपूर्ण भूमी का निभाएगी, भारत आर्केटिक विश्यों पर रुष्य के साथ अपनी भागीदारी को मजबूत करने के लिए इच्छुक है, उर्जा के खेत्र में भी सहयोग की अपार संभावनाएं हैं, उर्जा के साथ साथ भारत में फार्बा और डाइमेंड्स के खेत्रों में भी रुष्यन फारिष के महत्वपूर्ण निवेश किये हैं, रूस कोकिंग कोल की सप्लाई के माध्यम से भारतिय स्टील इंडिस्ट्री के लिए एक महत्वपूर्ण भागिदार बन सकता है, हमारे बीच टाइलेंट की मोबिलिटी में भी अच्छा सहयोग बन सकता है, भारतिय प्रतिभा ने विश्व के कई साधन संपनक्षेत्रों के विकास में योगदान दिया है, मुझे विश्वास हैं कि भारतियों की प्रतिभा और प्रोफेश्नलिजम से रश्यन फारिस में तेजी से विकास आ सकता है, फ्रेंड्स, भारत के प्राचिन सिध्धांत वसुधैव कुटुम कमनेह में विश्व को एक परिवार के रूप में देखना सिखाया है, आज के ग्लोबलाइज वर्ल्ड में विश्व के किसी एक हिस्से की घटनाएं पूरे विश्व पर प्रभाव पैदा करती हैं, युक्रेन संगर्ष और कोविड महमारी से ग्लोबल सप्लाइज चेंज पर बड़ा असर पड़ा है, फूड ग्रेंग, फर्टिलाइजर और फ्यूइल की कमी विकासिल देशों के लिए बड़ी चिंता की विश्व है, युक्रेन संगर्ष की शुरुवात से ही हमने डिप्लोमसी और डायलोग का मार्ग अपनाने की आवश्रक्ता पर जोर दिया है, हम इस संगर्ष को समाप्त करने के लिए सभी शांतिपूर्ण प्रयासों का समर्थन करते हैं, इस सम्मन में हम अनाज और फर्टिलाइजर के सुरक्षित निर्यात समंदित हाल की सहमति का स्वाध़ भी करते हैं, मैं एक बार फिर राश्पति पूतीन का धन्यवाद करता हूँ कि उन्होंने मुझे इस फोरम को सम्मोधित करने का आउसर दिया, और इस फोरम में उपस्तित सभी भागिदारों को हारदिक शुब कामनाय देता हूँ, बहुत बहुत धन्यवाद, राश्पति पूतीन, सम्मानित अतिजीगान, नमस्कार, मुझे खुशी है कि वल्दीप अस्तोक में आउजित किया जा रहा है साथवे इस्टन इकन्मिक फोरम में आपसे वर्च्वल रूप से जुणने का मोका मिला, इसी महिने वलादी वस्तोक में भारत के कांसुलेट की स्थापना के तीस वर्च पूरे हो रहे हैं, इस सहर में कांसुलेट खोलने वाला पहला देश भारत ही था और तब से यह शहर हमारे समंधों के कई माइस्टोन का साक्षी रहा है, फ्रेंट्स, 2015 में स्थापित किया गया यह फोरम, आज रश्यन फारिस के विकास में अंतराश्टिय सहयोग का एक प्रमूख वैस्ट्रिक मंच बन गया है, इसके लिए मैं राश्पति पूतीन की दुरदर्शिता का अभिनंदन करता हूं और उन्हें बधाई भी देता हूं, 2019 में मुझे इस फोरम में रूबरू हिस्सा लेने का मोका मिला था, उस समय हमने भारत की एक फार इस नीती की गोश्णा की थी, और परणाम स्वरू रश्यन फार इस के साथ विबिन्नक शेत्रों में भारत का सहयोग बढ़ा है, आज यह नीती भारत और रूस की स्पेशल और प्रिविलेज स्ट्रेटेजिक पार्टरशिप की एक प्रमुख स्तंब बन गई है, फ्रेंड्स, चाहे हम इंटरनेस्ट्रल नौर्ड साउथ कोरिडोर की बात करें, चिन्य वल्दी वस्तोक मेरिटाइम कोरिडोर की या नौर्दन सी रूट की भविश्य में, कनेक्टिविटी हमारे समंधों के विकास में महत्वपूर्ण भूमी का निभाएगी, भारत आर्केटीक विश्यों पर रुष्य के साथ अपनी भागीदारी को मजबूत करने के लिए इच्छुक है, उर्जा के खेत्र में भी सहयोग की अपार संभावनाएं हैं, उर्जा के साथ साथ भारत में फार्बा और डाइमेंड्स के खेत्रों में भी रुष्यन फारिस के महत्वपूर्ण निवेश किये हैं, रूस कोकिंग कोल की सप्लाई के माध्यम से भारतिय स्टील इंडिस्ट्री के लिए एक महत्वपूर्ण भागिदार बन सकता है, हमारे बीच टाइलेंट की मोबिलिटी में भी अच्छा सहयोग बन सकता है, भारतिय प्रतिभा ने विश्व के कई साधन संपनक्षेत्रों के विकास में योगदान दिया है, मुझे विश्वास हैं कि भारतियों की प्रतिभा और प्रोफेश्नलिजम से रश्यन फारिस में तेजी से विकास आ सकता है, फ्रेंड्स, भारत के प्राचिन सिध्धांत वसुधैव कुटुम कमनेह में विश्व को एक परिवार के रूप में देखना सिखाया है, आज के ग्लोबलाइज वर्ल्ड में विश्व के किसी एक हिस्से की घटनाए पूरे विश्व पर प्रभाव पैदा करती हैं, यूक्रेन संगर्ष और कोविड महमारी से ग्लोबल सप्लाइज चेंज पर बड़ा असर पड़ा है, फूड ग्रेंग, फर्टिलाइजर और फ्यूल की कमी विकासिल देशों के लिए बड़ी चिंता की विश्व हैं, यूक्रेन संगर्ष की शुरुवात से ही हमने डिप्लोमसी और डायलोग का मार्ग अपनाने की आवश्रक्ता पर जोर दिया है, हम इस संगर्ष को समाप्त करने के लिए सभी शांतिपूर्ण प्रयासों का समर्थन करते हैं, इस सम्मद में हम अनाज और फर्टिलाइजर के सुरक्षित निर्याद समंदित हाल की सहमति का स्वाध़ भी करते हैं, मैं एक बार फिर राश्पति पुतीन का धन्यवात करता हूं कि उन्होंने मुझे इस फोरम को सम्मोदित करने का आउसर दिया, और इस फोरम में उपस्तित सभी भागिदारों को हारदिक शुब कामनाई देता हूं, बहुत बहुत धन्यवात। राश्पति पुतीन, सम्मानित अतिजीकन, नमस्कार। मुझे खुशी है कि वल्दी वस्तोक में आउजित किया जा रहा है सात्वे इस्टन इकनमिक फोरम में आपसे वर्च्वल रूप से जुढने का मोका मिला। इसी महिने वल्दी वस्तोक में भारत के कांसुलेट की स्थापना के तीस वर्च पूरे हो रहे हैं। इस सहर में कांसुलेट खोलने वाला पहला देश भारत ही था। और तब से यह शहर हमारे समंधों के कई माइस्टोन का साक्षी रहा है। Friends, 2015 में स्थापित किया गया यह फोरम आज रश्यन फारिष के विकास में अंतराश्य सहयोग का एक प्रमूख वैस्ट्रिक मंच बन गया है। इसके लिए मैं राश्पति पुतीन की दुरदर्शिता का अभिनंदन करता हूं और उन्हें बधाई भी देता हूं। 2019 में मुझे इस फोरम में रूबरू हिस्सा लेने का मोका मिला था। उस समय हमने भारत की एक फार इस नीती की गोश्णा की थी। और परणाम स्वरू रश्यन फार इस के साथ विभिन्दक शेत्रों में भारत का सहयोग बढ़ा है। आज यह नीती भारत और रूस की स्पेशल एंड प्रिविलेज स्ट्रेजिक पार्टरशिप की एक प्रमुक्स तंब बन गई है। फ्रेंड्स चाहे हम इंटरनेस्ट्रल नौर्ड साउथ कोरिडोर की बात करें। चिन्य वल्दी वस्तोक मेरिटाइम कोरिडोर की या नौर्दन सी रूट की भविश्य में। कनेक्टिविटी हमारे समंधों के विकास में महत्वपूर्ण भूमी का निभाएगी। भारत आर्केटिक विश्यों पर रुस्के साथ अपनी भागीदारी को मजबूत करने के लिए इच्छुक है। उर्जा के खेत्र में भी सहयोग की अपार संभावनाय है। उर्जा के साथ साथ भारत में फार्बा और डाइमन्स के खेत्रों में भी रुष्यन फारिस के महत्वपूर्ण निवेश किये हैं। रूस कोकिंग कोल की सप्लाई के माध्यम से भारतिय स्टील इंडिस्ट्री के लिए एक महत्वपूर्ण भागिदार बन सकता है। हमारे बीच टाइलेंट की मोबिलीटी में भी अच्छा सहयोग बन सकता है। भारतिय प्रतिभा ने विश्व के कई साधन संपनक्षेत्रों के विकास में योगदान दिया है। मुझे विष्वास हैं कि भारतियों की प्रतिभा और प्रॉफ्रेश्नलिजम से रुष्यन, फारिस्ट में तेजी से विकास आ सकता है। फ्रेंड्स भारत के प्राचिन सिध्धांत वसुधैव कुटुम कमनेह में विश्व को एक परिवार के रूप में देखना सिखाया है। आज के ग्लोबलाइज वर्ल्ड में विश्व के किसी एक हिस्से की घटनाएं पूरे विश्व पर प्रभाव पैदा करती है। यूक्रेन संगर्ष और कोविड महमारी से ग्लोबल सप्लाइज चेंज पर बड़ा असर पड़ा है। फूड ग्रेंग, फॉर्टिलाइजर और फ्यूइल की कमी ही विकांसिल देशों के लिए बड़ी चिंता की विश्व है। यूक्रेन संगर्ष की सुरुवात से ही हमने डिप्लोमसी और डायलोग का मार्ग अपनाने की आवश्रक्ता पर जोर दिया है। हम इस संगर्ष को समाप्त करने के लिए सभी शांतिप्रून प्रयासों का समर्थन करते हैं। इस सम्मन में हम अनाज और फॉर्टिलाइजर के सुरक्षित निर्याथ समंदित हाल की सहमति का स्वाध़ भी करते हैं। मैं एक बार फिर राश्पति पुतीन का धन्यवाद करता हूं कि उन्होंने मुझे इस फॉर्टिल को सम्मोधित करने का अवसर दिया। और इस फॉर्टिल में उपस्तित सभी भागिदारों को हारदिक शुब कामनाय देता हूं। बहुत बहुत धन्यवाद। राश्पति पुतीन सम्मानित अतिजीगान नमस्कार। मुझे खुशी है कि वल्दी वस्तोक में आउजित किया जा रहा है साथवे इस्टन एकनोमिक फोरम में आपसे वर्च्वल रूप से जुणने का मोका मिला। इसी महिने वल्दी वस्तोक में भारत के कांसुलेट की स्थापना के तीस वर्च पूरे हो रहे हैं। इस शहर में कांसुलेट खोलने वाला पहला देश भारत ही था। और तब से यह शहर हमारे समंधों के कई माइलस्टोन का साक्षी रहा है। फ्रेंट्स 2015 में स्थापित किया गया यह फॉरम आज रश्यन फारिस के विकास में अंतराश्य सहयोग का एक प्रमूख वैश्विक मंच बन गया है। इसके लिए मैं राश्पति पुतीन की दुरदर्शिता का अभिनंदन करता हूं और उन्हें बधाई भी देता हूं। 2019 में मुझे इस फॉरम में रूब्रू हिस्सा लेने का मोका मिला था। उस समय हमने भारत की एक्ट फार इस्ट नीती की गोश्णा की थी। और परणाम स्वरू रश्यन फार इस्ट के साथ विभिन्नक शेत्रों में भारत का सहयोग बढ़ा है। आज यह नीती भारत और रूस की स्पेशल एंड प्रिविलेज स्ट्रेटेजिक पार्टरशिप की एक प्रमुक्स तंब बन गई है। फ्रेंड्स चाहे हम इंटरनेस्ट्रल नौर्ड साउथ कोरिडोर की बात करें। चिन्ने वल्दी वस्तोक मेरिटाइम कोरिडोर की या नौर्दन सी रूट की भविश्च में। कनेक्टिविटी हमारे समंधों के विकास में महत्वपूर्ण भूमी का निभाएगी। भारत आर्केटिक विश्वों पर रूस के साथ अपनी भागीदारी को मजबूत करने के लिए इच्छुक है। उर्जा के खेत्र में भी सहयोग की अपार संभावनाएं हैं। उर्जा के साथ साथ भारत में फार्बा और डायमेंड्स के ख्षित्रों में भी रश्यन फारिस के महत्वपूर्ण निवेश किये हैं। रूस कोकिंग कोल की सप्लाई के माध्यम से भारतिय स्टील इंडस्ट्री के लिए एक महत्वपूर्ण भागिदार बन सकता है। हमारे बीच टालेंट की मोबिलीटी में भी अच्छा सहयोग बन सकता है। भारतिय प्रतिभा ने विश्व के कई साधन संपनक्षेत्रों के विकास में योगदान दिया है। मुझे विश्वास है कि भारतियों की प्रतिभा और प्रोफेश्नलिजम से रश्यन फारिस में तेजी से विकास आ सकता है। फ्रेंड्स भारत के प्राचिन सिध्धांत वसुधैव कुटुम कमनेह में विश्व को एक परिवार के रूप में देखना सिखाया है। आज के ग्लोबलाइज वर्ल्ड में विश्व के किसी एक हिस्से की घटनाए पूरे विश्व पर प्रभाव पैदा करती है। यूक्रेन संगर्ष और कोविड महमारी से ग्लोबल सप्लाई चेंज पर बड़ा असर पड़ा है। फूड ग्रेंग, फटिलाइजर और फ्यूइल की कमी विकांसिल देशों के लिए बड़ी चिंता की विश्व है। यूक्रेन संगर्ष की सुरुवात से ही हमने डिप्लोमसी और डायलोग का मार्ग अपनाने की आवशक्ता पर जोर दिया है। हम इस संगर्ष को समाप्त करने के लिए सभी शांतिप्रुण प्रयासों का समर्थन करते हैं। इस सम्मद में हम अनाज और फर्टिलाइजर के सुरक्षित निर्याथ समंदित हाल की सहमति का स्वाध़ भी करते हैं। मैं एक बार फिर राश्पति पुतीम का धन्यवात करता हूं कि उन्होंने मुझे इस फोरम को सम्मोधित करने का आउसर दिया। और इस फोरम में उपस्तित सभी भागिदारों को हार्दिक शुबकामनाई देता हूं। बहुत बहुत धन्यवात। राश्पति पुतीन सम्मानित अतिजिकान नमस्कार। मुझे खुशी है कि वल्दी वस्तोक में आउजित किया जा रहा है सात्वे इस्टन एकनमिक फोरम में आपसे वर्च्वल रूप से जुणने का मोका मिला। इसी महिने व्लादी वस्तोक में भारत के कांसुलेट की स्थापना के तीस वर्च पूरे हो रहे हैं। इस सहर में कांसुलेट खोलने वाला पहला देश भारत ही था। और तब से यह शहर हमारे समंधों के कई माइलस्टोन का साक्षी रहा है। फ्रेंट्स 2015 में स्थापित किया गया यह फोरम आज रश्यन फारिस के विकास में अंतराश्य सहयोग का एक प्रमूख वैश्विक मंच बन गया है। इसके लिए मैं राश्पति पूतीन की दुरदर्शिता का अभिनंदन करता हूं और उन्हें बधाई भी देता हूं। 2019 में मुझे इस फोरम में रूबरू हिस्सा लेने का मोका मिला था। उस समय हमने भारत की एक्ट फारिस्ट नीति की गोश्णा की थी। और परणाम स्वरू रश्यन फारिस्ट के साथ विभिन्नक्षेत्रों में भारत का सहयोग बढ़ा है। आज यह नीति भारत और रूस की स्पेशल एंड प्रिविलेज स्ट्रेटेजिक पार्टरशिप की एक प्रमुख स्तंब बन गई है। फ्रेंड्स चाहे हम इंटरनेस्ट्रल नौर्ड साउथ कोरिडोर की बात करें। चिन्य वल्दी वस्तोक मरिटाइम कोरिडोर की या नौर्दन सी रूट की भविश्य में। कनेक्टिविटी हमारे समंधों के विकास में महत्वपूर्ण भूमी का निभाएगी। भारत आर्केटीक विश्यों पर रूस के साथ अपनी भागीदारी को मजबूत करने के लिए इच्छुक है। उर्जा के खेत्र में भी सहयोग की अपार संभावनाएं हैं। उर्जा के साथ साथ भारत में फार्बा और डाइमर्स के छित्रों में भी रश्यन फारिस के महत्वपूर्ण निवेश किये हैं। रूस कोकिंग कोल की सप्लाई के माध्यम से भारतिय स्टील इंडिस्टी के लिए एक महत्वपूर्ण भागिदार बन सकता है। हमारे बीच टाइलेंट की मोबिलीटी में भी अच्छा सहयोग बन सकता है। भारतिय प्रतिभा ने विश्व के कई साधन संपनक्षेत्रों के विकास में योगदान दिया है। मुझे विश्वास हैं कि भारतियों की प्रतिभा और प्रोफेशनलिजम से रश्यन फारिस में तेजी से विकास आ सकता है। Friends, भारत के प्राचिन सिध्धाम्त वसुधैव कुटुम कमनेह में विश्व को एक परिवार के रूप में देखना सिखाया है। आज के ग्लोबलाइज वर्ल्ड में विश्व के किसी एक हिस्से की घटनाए पूरे विश्व पर प्रभाव पैदा करती है। यूक्रेन संगर्ष और कोविड महमारी से ग्लोबल सप्लाइज चेंज पर बड़ा असर पड़ा है। फूड ग्रेंग, फटिलाइजर और फ्यूइल की कमी विकांसिल देशों के लिए बड़ी चिंता की विश्व है। यूक्रेन संगर्ष की सुरुवात से ही हमने डिप्लोमसी और डायलोग का मार्ग अपनाने की आवश्रक्ता पर जोर दिया है। हम इस संगर्ष को समाप्त करने के लिए सभी शांतिपूर्ण प्रयासों का समर्थन करते हैं। इस सम्मन में हम अनाज और फटिलाइजर के सुरक्षित निर्याथ समंदित हाल की सहमती का स्वाध़ भी करते हैं। मैं एक बार फिर राश्पति पूतीन का धन्यवाद करता हूं कि उन्होंने मुझे इस फोरम को सम्मोधित करने का आउसर दिया। और इस फोरम में उपस्तित सभी भागिदारों को हारदिक शुब कामनाय देता हूं। बहुत बहुत धन्यवाद। राश्पति पूतीन सम्मानित अतिजीकन नमस्कार। मुझे खुशी है कि वल्दी वस्तोक में आउजित किया जा रहा है सात्वे इस्टन एकनमिक फोरम में आपसे वर्च्वल रूप से जुणने का मोका मिला। इसी महिने व्लादी वस्तोक में भारत के कांसुलेट की स्थापना के तीस वर्च पूरे हो रहे हैं। इस सहर में कांसुलेट खोलने वाला पहला देश भारत ही था। और तब से यह शहर हमारे समंधों के कई माइस्टोन का साक्षी रहा है। Friends, 2015 में स्थापित किया गया यह फोरम आज रश्यन फारिस के विकास में अंतराश्य सहयोग का एक प्रमूख वैश्विक मंच बन गया है। इसके लिए मैं राश्पति पूतीन की दुरदर्शिता का अभिनंदन करता हूं और उन्हें बधाई भी देता हूं। 2019 में मुझे इस फोरम में रूबरू हिस्सा लेने का मोका मिला था। उस समय हमने भारत की एक फार इस नीती की गोश्णा की थी। और परणाम स्वरूप रश्यन फार इस के साथ विभिन्नक शेत्रों में भारत का सहयोग बढ़ा है। आज यह नीती भारत और रूस की स्पेशल और प्रिविलेज स्ट्रेटेजिक पार्टरशिप की एक प्रमुख स्तंब बन गई है। Friends, चाहे हम International North-South Corridor की बात करें, चिन्ने वल्दी वस्तोक Maritime Corridor की या Northern Sea Route की भविश्च में, Connectivity हमारे समंधों के विकास में महत्वपूर्ण भूमी का निभाएगी। भारत आर्केटीक विशों पर रूस के साथ अपनी भागीदारी को मजबूत करने के लिए इच्छुक है। उर्जा के खेत्र में भी सहयोग की अपार संभावनाएं हैं। उर्जा के साथ साथ भारत में फार्बा और डाइमेंड्स के खेत्रों में भी रश्यन फारिस के महत्वपूर्ण निवेश किये हैं। रूस कोकिंग कोल की सप्लाई के माध्यम से भारतिय स्टील इंडस्ट्री के लिए एक महत्वपूर्ण भागिदार बन सकता है। हमारे बीच टाइलेंट की मोबिलिटी में भी अच्छा सहयोग बन सकता है। भारतिय प्रतिभा ने विश्व के कई साधन संपनक्षेत्रों के विकास में योगदान दिया। मुझे विश्वास है कि भारतियों की प्रतिभा और प्रफ्रेश्नलिजम से रश्यन फारिस में तेजी से विकास आसकता है। फ्रेंड्स, भारत के प्राचिन सिध्धाम्त वसुधैव कुटुम कमनेह में विश्व को एक परिवार के रूप में देखना सिखाया है। आज के ग्लोबलाइज वर्ल्ड में विश्व के किसी एक हिस्से की घटनाए पूरे विश्व पर प्रभाव पैदा करती है। यूक्रेन संगर्ष और कोविड महमारी से ग्लोबल सप्लाइज चेंज पर बड़ा असर पड़ा है। फूड ग्रेंग, फटिलाइजर और फ्यूइल की कमी विकांसिल देशों के लिए बड़ी चिंता की विश्व है। यूक्रेन संगर्ष की सुरुवात से ही हमने डिप्लोमसी और डायलोग का मार्ग अपनाने की आवश्रक्ता पर जोर दिया है। हम इस संगर्ष को समाप्त करने के लिए सभी शांतिप्रोण प्रयासों का समर्थन करते हैं। इस सम्मन में हम अनाज और फटिलाइजर के सुरक्षित निर्याथ समंदित हाल की सहमती का स्वाध़ भी करते हैं। मैं एक बार फिर राश्पति पुतीन का धन्यवाद करता हूं कि उन्होंने मुझे इस फोरम को सम्मोधित करने का आउसर दिया। और इस फोरम में उपस्तित सभी भागिदारों को हारदिक शुब कामनाय देता हूं। बहुत बहुत धन्यवाद। राश्पति पूतीन सम्मानित अतिजीगान नमस्कार। मुझे खुशी है कि वल्दी वस्तोक में आउजित किया जा रहा है सात्वे इस्टन इकन्मिक फोरम में आपसे वर्च्वल रूप से जुणने का मोका मिला। इसी महिने व्लादी वस्तोक में भारत के कांसुलेट की स्थापना के तीस वर्च पूरे हो रहे हैं। इस सहर में कांसुलेट खोलने वाला पहला देश भारत ही था। और तब से यह शहर हमारे समंधों के कई माइस्टोन का साक्षी रहा है। फ्रेंट्स, 2015 में स्थापित किया गया यह फोरम, आज रश्यन फारिस के विकास में अंतराश्य सहयोग का एक प्रमूख वैश्विक मंच बन गया है। इसके लिए मैं राश्पति पुतीन की दुरदर्शिता का अभिनंदन करता हूं और उन्हें बधाई भी देता हूं। 2019 में मुझे इस फोरम में रूबरू हिस्सा लेने का मोका मिला था। उस समय हमने भारत की एक फार इस नीती की गोश्णा की थी। और परणाम स्वरू रश्यन फार इस के साथ विबिन्नक शेत्रों में भारत का सहयोग बढ़ा है। आज यह नीती भारत और रूस की स्पेशल एंड प्रिविलेज स्ट्रेजिक पार्टरशिप की एक प्रमुक्स तंब बन गई है। फ्रेंड्स चाहे हम इंटरनेस्ट्रल नौर्ड साउथ कोरिडोर की बात करें। चिन्य वल्दी वस्तोक मेरिटाइम कोरिडोर की या नौर्दन सी रूट की भविश्य में। कनेक्टिविटी हमारे समंधों के विकास में महत्वपूर्ण भूमी का निभाएगी। भारत आर्केटीक विश्यों पर रुस के साथ अपनी भागीदारी को मजबूत करने के लिए इच्छुक है। उर्जा के खेत्र में भी सहयोग की अपार संभावनाएं हैं। उर्जा के साथ साथ भारत में फार्बा और डाइमेंड्स के खेत्रों में भी रश्यन फारिस के महत्वपूर्ण निवेश किये हैं। रूस कोकिंग कोल की सप्लाई के माध्यम से भारतिय स्टील इंडस्टी के लिए एक महत्वपूर्ण भागिदार बन सकता है। हमारे बीच टाइलेंट की मोबिलीटी में भी अच्छा सहयोग बन सकता है। भारतिय प्रतिभा ने विश्व के कई साधन संपनक्षेत्रों के विकास में योग्दान दिया है। मुझे विश्वास है कि भारतियों की प्रतिभा और प्रोफेश्नलिजम से रश्यन फारिस में तेजी से विकास आ सकता है। Friends, भारत के प्राचिन सिध्धांत वसुधैव कुटुम कमनेह में विश्व को एक परिवार के रूप में देखना सिखाया है। आज के ग्लोबलाइज वर्ल्ड में विश्व के किसी एक हिस्से की घटनाए पूरे विश्व पर प्रभाव पैदा करती है। यूक्रेन संगर्श और कोविड महमारी से ग्लोबल सप्लाइज चेंज पर बड़ा असर पड़ा है। फूड ग्रेंग, फटिलाइजर और फ्यूइल की कमी विकासिल देशों के लिए बड़ी चिंता की विश्व है। यूक्रेन संगर्श की शुरुवात से ही हमने डिप्लोमसी और डायलोग का मार्ग अपनाने की आवश्रक्ता पर जोर दिया है। हम इस संगर्श को समाप्त करने के लिए सभी शांतिपूर्ण प्रयासों का समर्थन करते हैं। इस सम्मन में हम अनाज और फटिलाइजर के सुरक्षित निर्याथ समंदित हाल की सहमति का स्वाध़ भी करते हैं। मैं एक बार फिर राश्पति पूतीन का धन्यवाद करता हूं कि उन्होंने मुझे इस फोरम को सम्मोधित करने का आउसर दिया। और इस फोरम में उपस्तित सभी भागिदारों को हार दिक शुब कामनाई देता हूं। बहुत बहुत धन्यवाद। राश्पति पूतीन, सम्मानित अतिजीगान, नमस्कार। मुझे खुशी है कि वल्दी वस्तोक में आउजित किया जा रहा है साथवे इस्टन इकन्मिक फोरम में आपसे वर्चुल रूप से जुणने का मोका मिला। इसी महिने वलादी वस्तोक में भारत के कांसुलेट की स्थापना के तीस वर्च पूरे हो रहे हैं। इस सहर में कांसुलेट खोलने वाला पहला देश भारत ही था। और तब से यह शहर हमारे समंधों के कई माइल स्टोन का साक्षी रहा है। फ्रेंट्स, 2015 में स्थापित किया गया यह फोरम, आज रश्यन फारिस के विकास में अंतराश्य सहयोग का एक प्रमूख वैस्ट्रिक मंच बन गया है। इसके लिए मैं राश्पति पुतीन की दुरदर्शिता का अभिनंदन करता हूं और उन्हें बधाई भी देता हूं। 2019 में मुझे इस फोरम में रूबरू हिस्सा लेने का मोका मिला था। उस समय हमने भारत की एक फार इस नीती की गोश्णा की थी। और परणाम स्वरूप रश्यन फार इस के साथ विबिन्नक शेत्रों में भारत का सहयोग बढ़ा है। आज यह नीती भारत और रूस की स्पेशल एंड प्रिविलेज स्ट्रेजिक पार्टरशिप की एक प्रमुक्स तंब बन गई है। Friends, चाहे हम International North-South Corridor की बात करें, चिन्ने वल्दी वस्तोक Maritime Corridor की या Northern Sea Route की भविश्च में Connectivity हमारे समंधों के विकास में महत्वपूर्ण भूमी का निभाएगी। भारत आर्केटीक विश्वों पर रूस के साथ अपनी भागीदारी को मजबूत करने के लिए इच्छुक है। उर्जा के खेत्र में भी सहयोग की अपार संभावनाएं हैं। उर्जा के साथ साथ भारत में फार्बा और डाइमेंड्स के खेत्रों में भी रश्यन फारिस के महत्वपूर्ण निवेश किये हैं। रूस कोकिंग कोल की सप्लाई के माध्यम से भारतिय स्टील इंडस्ट्री के लिए एक महत्वपूर्ण भागिदार बन सकता है। हमारे बीच टैलेंट की मोबिलिटी में भी अच्छा सहयोग बन सकता है। भारतिय प्रतिभा ने विश्व के कई साधन संपनक्षेत्रों के विकास में योगदान दिया है। मुझे विश्वास है कि भारतियों की प्रतिभा और प्रोफेशनलिजम से रश्यन फारिस में तेजी से विकास आ सकता है। फ्रेंड्स भारत के प्राचिन सिध्धांत वसुधैव कुटुम कमनेह में विश्व को एक परिवार के रूप में देखना सिखाया है आज के ग्लोबलाइज वर्ल्ड में विश्व के किसी एक हिस्से की घटनाएं पूरे विश्व पर प्रभाव पैदा करती हैं यूक्रेन संगर्ष और कोविड महमारी से ग्लोबल सप्लाइज चेंज पर बड़ा असर पड़ा है फूड ग्रेंग, फटिलाइजर और फ्यूइल की कमी विकांसिल देशों के लिए बड़ी चिंता की विश्व है यूक्रेन संगर्ष की शुरुवात से ही हमने डिप्लोमसी और डायलोग का मार्ग अपनाने की आवश्रक्ता पर जोर दिया है हम इस संगर्ष को समाप्त करने के लिए सभी शांतिप्रोन प्रयासों का समर्थन करते हैं इस सम्मन में हम अनाज और फटिलाइजर के सुरक्षित निर्याथ समंदित हाल की सहमति का स्वाध़ भी करते हैं मैं एक बार फिर राश्पति पुतीन का धन्यवाद करता हूं कि उन्होंने मुझे इस फोरम को सम्मोधित करने का आउसर दिया और इस फोरम में उपस्तित सभी भागिदारों को हारदिक शुब कामनाय देता हूं बहुत बहुत धन्यवाद राश्पति पुतीन सम्मानित अतिजीगान नमस्कार मुझे खुशी है कि वालदीव वस्तोक में आउजित किया जा रहा है साथवे इस्टन इकनमिक फोरम में आपसे वर्च्वल रूप से जुड़ने का मोका मिला इसी महिने व्लादी वस्तोक में भारत के कंसलेट की स्थापना के तीस वर्च पूरे हो रहे हैं इस शहर में कांसुलेट खोलने वाला पहला देश भारत ही था और तब से यह शहर हमारे समंधों के कई माइल्स्टोन का साक्षी रहा है फ्रेंट्स 2015 में स्थापित किया गया यह फोरम आज रश्यन फारिष के विकास में अंतराश्य सहयोग का एक प्रमूख वैस्ष्विक मंच बन गया है इसके लिए मैं राश्पति पुतीन की दुरदर्शिता का अभिनंदन करता हूं और उन्हें बधाई भी देता हूं 2019 में मुझे इस फोरम में रूब्रू हिस्सा लेने का मोका मिला था उस समय हमने भारत की एक्ट फार इस नीति की गोश्णा की थी और प्रणाम स्वरू रश्यन फारिस के साथ विभिन्नक्षेत्रों में भारत का सहयोग बढ़ा है आज यह नीति भारत और रूस की स्पेश्यल एंड प्रिविलेज स्ट्रेटेजिक पार्टरशिप की एक प्रमुख स्तंब बन गई है फ्रेंड्स चाहे हम इंट्रनेस्ट्रल नौर्ड साउथ कोरिडोर की बात करें चिन्ने वल्दी वस्तोक मेरिटाइम कोरिडोर की या नौर्दन सी रूट की भविश्य में कनेक्टिविटी हमारे समंधों के विकास में महत्वपूर्ण भूमी का निभाएगी भारत आर्केटिक विश्यों पर रुस के साथ अपनी भागीदारी को मजबूत करने के लिए इच्छुक है उर्जा के खेत्र में भी सहयोग की अपार संभावनाएं हैं उर्जा के साथ साथ भारत में फार्बा और डाइमेंड्स के खेत्रों में भी रश्यन फारिस के महत्वपूर्ण निवेश किये हैं रूस कोकिंग कोल की सप्लाई के माध्यम से भारतिय स्टील इंडिस्ट्री के लिए एक महत्वपूर्ण भागिदार बन सकता है हमारे बीच टाइलेंट की मोबिलीटी में भी अच्छा सहयोग बन सकता है भारतिय प्रतिभा ने विष्व के कई साधन संपनक्षेत्रों के विकास में योग दान दिया है मुझे विश्वास है कि भारतियों की प्रतिभा और प्रोफेशनलिजम से रश्यन फारिस में तेजी से विकास आ सकता है फ्रेंड्स भारत के प्राचिन सिध्धाम्त वसुधैव कुटुम कमनेह में विश्व को एक परिवार के रूप में देखना सिखाया है आज के ग्लोबलाइज वर्ल्ड में विश्व के किसी एक हिस्से की घटनाए पूरे विश्व पर प्रभाव पैदा करती है यूक्रेन संगर्ष और कोविड महमारी से ग्लोबल सप्लाइज चेंज पर बड़ा असर पड़ा है फूड ग्रेंग, फटिलाइजर और फ्यूइल की कमी विकांसिल देशों के लिए बड़ी चिंता की विश्व है यूक्रेन संगर्ष की सुरुवात से ही हमने डिप्लोमसी और डायलोग का मार्ग अपनाने की आवश्रक्ता पर जोड दिया है हम इस संगर्ष को समाप्त करने के लिए सभी शांतिप्रोण प्रयासों का समर्थन करते हैं इस सम्मन में हम अनाज और फटिलाइजर के सुरक्षित निर्याथ समंदित हाल की सहमति का स्वाध़ भी करते हैं मैं एक बार फिर राश्पति पुतीन का धन्यवाद करता हूं कि उन्होंने मुझे इस फोरम को सम्मोधित करने का आउसर दिया और इस फोरम में उपस्तित सभी भागिदारों को हारदिक शुब कामनाई देता हूं बहुत बहुत धन्यवाद राश्पति पुतीन सम्मानित अतिजीकन नमस्कार मुझे खुशी है कि वल्दी वस्तोक में आवजित किया जा रहा है साथवे इस्टन इकनमिक फोरम में आप से वर्च्वल रूप से जुढने का मोका मिला इसी महिने वल्दी वस्तोक में भारत के कंसलेट की स्थापना के तीस वर्ष पूरे हो रहे है इस सहर में कांसुलेट खोलने वाला पहला देश भारत ही था और तब से यह शहर हमारे समंधों के कई माइस्टोन का साक्षी रहा है फ्रेंट्स 2015 में स्थापित किया गया यह फोरम आज रश्यन फारिष के विकास में अंतराश्ट्य सहयोग का एक प्रमूख वैस्ट्रिक मंच बन गया है इसके लिए मैं राश्पति पुतीन की दुरदर्शिता का अभिनंदन करता हूं और उन्हें बधाई भी देता हूं 2019 में मुझे इस फोरम में रूब्रू हिस्सा लेने का मोका मिला था उस समय हमने भारत की एक फार इस नीति की गोश्णा की थी और प्रणाम स्वरू रश्यन फारिस के साथ विभिन्दक शेत्रों में भारत का सहयोग बढ़ा है आज यह नीति भारत और रूस की स्पेशल एंड प्रिविलेज स्ट्रेटेजिक पार्टरशिप की एक प्रमुक्स तंब बन गई है फ्रेंड्स चाहे हम इंटरनेस्ट्रल नौर्ट साउथ कोरिडोर की बात करें चेन्य वाल्दी वस्तोक मेरिटाइम कोरिडोर की या नौर्दन सी रूट की भविश्च में कनेक्टिविटी हमारे समंधों के विकास में महत्वपूर्ण भूमी का निभाएगी भारत आर्केटिक विश्वों पर रूस के साथ अपनी भागीदारी को मजबूत करने के लिए इच्छुक है उर्जा के खेत्र में भी सहयोग की अपार संभावनाएं हैं उर्जा के साथ साथ भारत में फार्बा और डाइमेंड्स के खेत्रों में भी रश्यन फार इसके महत्वपूर निवेश किये हैं रूस कोकिंग कोल की सप्लाई के माध्यम से भारतिय स्टील इंडिस्ट्री के लिए एक महत्वपूर भागिदार बन सकता है हमारे बीच टाइलेंट की मोबिलीटी में भी अच्छा सहयोग बन सकता है भारतिय प्रतिभा ने विश्व के कई साधन संपनक्षेत्रों के विकास में योगदान दिया है मुझे विश्वास है कि भारतियों की प्रतिभा और प्रोफेश्नलिजम से रश्यन फारिस में तेजी से विकास आ सकता है फ्रेंड्स भारत के प्राचिन सिध्धांत वसुधैव कुटुम कमनेह में विश्व को एक परिवार के रूप में देखना सिखाया है आज के ग्लोबलाइज वर्ल्ड में विश्व के किसी एक हिस्से की घटनाए पूरे विश्व पर प्रभाव पैदा करती है यूक्रेन संगर्ष और कोविड महमारी से ग्लोबल सप्लाइज चेंज पर बड़ा असर पड़ा है फूड ग्रेंग फर्टिलाइजर और फ्यूइल की कमी विकासिल देशों के लिए बड़ी चिंता की विश्व है यूक्रेन संगर्ष की सुरुवात से ही हमने डिप्लोमसी और डायलोग का मार्ग अपनाने की आवश्रक्ता पर जोर दिया है हम इस संगर्ष को समाप्त करने के लिए सभी शांतिप्रुण प्रयासों का समर्थन करते हैं इस समंद में हम अनाज और फर्टिलाइजर के सुरक्षित निर्याथ समंदित हाल की सहमति का स्वाध़ भी करते हैं मैं एक बार फिर राश्पति पुतीम का धन्यवात करता हूं कि उन्होंने मुझे इस फोरम को सम्मोधित करने का आउसर दिया और इस फोरम में उपस्तित सभी भागिदारों को हार्दिक शुब कामनाई देता हूं बहुत बहुत धन्यवाद राश्पति पुतीन सम्मानित अतिजीकान नमस्कार मुझे खुशी है कि वल्दी वस्तोक में आउजित किया जा रहा है साथवे इस्टन इकनमिक फोरम में आपसे वर्च्वल रूप से जुणने का मोका मिला इसी महिने वल्दी वस्तोक में भारत के कांसुलेट की स्थापना के तीस वर्च पूरे हो रहे हैं इस सहर में कांसुलेट खोलने वाला पहला देश भारत ही था और तब से यह शहर हमारे समंधों के कई माइस्टोन का साक्षी रहा है फ्रेंट्स 2015 में स्थापित किया गया यह फोरम आज रश्यन फारिष के विकास में अंतराश्ट्य सहयोग का एक प्रमूख वैस्ट्रिक मंच बन गया है इसके लिए मैं राश्पति पूतीन की दुरदर्शिता का अभिनंदन करता हूं और उन्हें बधाई भी देता हूं 2019 में मुझे इस फोरम में रूबरू हिस्सा लेने का मोका मिला था उस समय हमने भारत की एक्ट फार इस नीति की गोश्णा की थी और परणाम स्वरू रश्यन फारिस के साथ विभिन्नक्षेत्रों में भारत का सहयोग बढ़ा है आज यह नीति भारत और रूस की स्पेशल एंड प्रिविलेज स्ट्रेजिक पार्टरशिप की एक प्रमुख स्तंब बन गई है फ्रेंड्स चाहे हम इंटरनेस्ट्रल नौर्ड साउथ कोरिडोर की बात करें चिन्ने वल्दी वस्तोक मेरिटाइम कोरिडोर की या नौर्दन सी रूट की भविश्य में कनेक्टिविटी हमारे समंधों के विकास में महत्वपूर्ण भूमी का निभाएगी भारत आर्केटिक विश्यों पर रुष्य के साथ अपनी भागीदारी को मजबूत करने के लिए इच्छुक है उर्जा के खेत्र में भी सहयोग की अपार संभावनाएं हैं उर्जा के साथ साथ भारत में फार्बा और डाइमेंड्स के खेत्रों में भी रुष्यन फारिस के महत्वपूर्ण निवेश किये हैं रूस कोकिंग कोल की सप्लाई के माध्यम से भारतिय स्टील इंडिस्ट्री के लिए एक महत्वपूर्ण भागिदार बन सकता है हमारे बीच टाइलेंट की मोबिलीटी में भी अच्छा सहयोग बन सकता है भारतिय प्रतिभा ने विश्व के कई साधन संपनक्षेत्रों के विकास में योगदान दिया है मुझे विश्वास है कि भारतियों की प्रतिभा और प्रोफेशनलिजम से रुष्यन फारिस में तेजी से विकास आ सकता है फ्रेंड्स भारत के प्राचिन सिध्धाम्त वसुधैव कुटुम कम ने हमें विश्व को एक परिवार के रूप में देखना सिखाया है आज के ग्लोबलाइज वर्ल्ड में विश्व के किसी एक हिस्से की घटनाए पूरे विश्व पर प्रभाव पैदा करती है यूक्रेन संगर्ष और कोविड महमारी से ग्लोबल सप्लाइज चेंज पर बड़ा असर पड़ा है फूड ग्रेंग, फटिलाइजर और फ्यूइल की कमी विकांसिल देशों के लिए बड़ी चिंता की विश्व है यूक्रेन संगर्ष की सुरुवाद से ही हमने डिप्लोमसी और डायलोग का मार्ग अपनाने की आवश्रक्ता पर जोर दिया है हम इस संगर्ष को समाप्त करने के लिए सभी शांतिप्रोण प्रयासों का समर्थन करते हैं इस सम्मन में हम अनाज और फटिलाइजर के सुरक्षित निर्याथ समंदित हाल की सहमति का स्वाध़ भी करते हैं मैं एक बार फिर राश्पति पुतीन का धन्यवाद करता हूँ कि उन्होंने मुझे इस फोरम को सम्मोधित करने का आउसर दिया और इस फोरम में उपस्तित सभी भागिदारों को हारदिक शुब कामनाई देता हूँ बहुत बहुत धन्यवाद राश्पति पूतीन सम्मानित अतिजीगान नमस्कार मुझे खुशी है कि वल्दीप अस्तोक में आउजित किया जा रहा है साथवे इस्टन इकन्मिक फोरम में आप से वर्च्वल रूप से जुणने का मोका मिला इसी महिने व्लादी वस्तोक में भारत के कांसुलेट की स्थापना के तीस वर्च पूरे हो रहे हैं इस सहर में कांसुलेट खोलने वाला पहला देश भारत ही था और तब से यह शहर हमारे समंधों के कई माइलस्टोन का साक्षी रहा है फ्रेंट्स 2015 में स्थापित किया गया यह फोरम आज रश्यन फारिस के विकास में अंतराश्य सहयोग का एक प्रमूख वैस्ष्विक मंच बन गया है इसके लिए मैं राश्पति पूतीन की दुरदर्शिता का अभिनंदन करता हूं और उन्हें बधाई भी देता हूं 2019 में मुझे इस फोरम में रूबरू हिस्सा लेने का मोका मिला था उस समय हमने भारत की एक्ट फारिस्ट नीति की गोश्णा की थी और परणाम स्वरू रश्यन फारिस्ट के साथ विभिन्नक शेत्रों में भारत का सहयोग बढ़ा है आज यह नीति भारत और रूस की स्पेशल एंड प्रिविलेज स्ट्रेटेजिक पार्टरसिप की एक प्रमुख स्तंब बन गई है फ्रेंड्स चाहे हम इंटरनेस्ट्रल नौर्ड साउथ कोरिडोर की बात करें चिन्य वल्दी वस्तोक मेरिटाइम कोरिडोर की या नौर्दन सी रूट की भविश्य में कनेक्टिविटी हमारे समंधों के विकास में महत्वपूर्ण भूमी का निभाएगी भारत आर्केटिक विश्यों पर रूस के साथ अपनी भागीदारी को मजबूत करने के लिए इच्छुक है उर्जा के खेत्र में भी सहयोग की अपार संभावनाएं हैं उर्जा के साथ साथ भारत में फार्वां और डाइमेंड्स के खेत्रों में भी रश्यन फारिस के महत्वपूर्ण निवेश किये हैं रूस कोकिंग कोल की सप्लाई के माध्यम से भारतिय स्टील इंडिस्ट्री के लिए एक महत्वपूर्ण भागिदार बन सकता है हमारे बीच टाइलेंट की मोबिलिटी में भी अच्छा सहयोग बन सकता है भारतिय प्रतिभा ने विश्व के कई साधन संपनक्षेत्रों के विकास में योगदान दिया है मुझे विष्वास है कि भारतियों की प्रतिभा और प्रोफरेश्णलिज्म से रश्यन फारिस में तेयंजी से विकास आ सकता है फ्रेंड्स, भारत के प्राचिन सिध्धाम्त वसुधैव कुटुम कमनेह में विश्व को एक परिवार के रूप में देखना सिखाया है। आज के ग्लोबलाइज वर्ल्ड में विश्व के किसी एक हिस्से की घटनाएं पूरे विश्व पर प्रभाव पैदा करती हैं। यूक्रेन संगर्ष और कोविड महमारी से ग्लोबल सप्लाइज चेंज पर बड़ा असर पड़ा है। फूड ग्रेंग, फॉर्टिलाइजर और फ्यूल की कमी विकांसिल देशों के लिए बड़ी चिंता की विश्व है। यूक्रेन संगर्ष की सुरुवात से ही हमने डिप्लोमसी और डायलोग का मार्ग अपनाने की आवश्रक्ता पर जोर दिया है। हम इस संगर्ष को समाप्त करने के लिए सभी शांतिप्रून प्रयासों का समर्थन करते हैं। इस सम्मन में हम अनाज और फॉर्टिलाइजर के सुरक्षित निर्याथ समंदित हाल की सहमति का स्वाध़ भी करते हैं। मैं एक बार फिर राश्पति पूतीन का धन्यवाद करता हूं कि उन्होंने मुझे इस फॉर्म को सम्मोधित करने का आउसर दिया। और इस फॉर्म में उपस्तित सभी भागिदारों को हारदिक शुब कामनाय देता हूं। बहुत बहुत धन्यवाद। राश्पति पूतीन सम्मानित अतिजीगन नमस्कार। मुझे खुशी है कि वालदीव वस्तोक में आउजित किया जा रहा है सात्वे इस्टन इकनमिक फॉरम में आपसे वर्च्वल रूप से जुड़ने का मोका मिला। इसी महिने व्लादी वस्तोक में भारत के कंसुलेट की स्थापना के 30 वर्ष पूरे हो रहे हैं। इस शहर में कांसुलेट खोलने वाला पहला देश भारत ही था। और तब से यह शहर हमारे समंधों के कई मालस्टोन का साक्षी रहा है। Friends, 2015 में स्थापित किया गया यह फौरम आज रश्यन फारिस के विकास में अंतराश्य सहयोग का एक प्रमूख वैस्ष्विक मंच बन गया है। इसके लिए मैं राश्पति पुतीन की दुरदर्शिता का अभिनंदन करता हूं और उन्हें बधाई भी देता हूं। 2019 में मुझे इस फौरम में रूबरू हिस्सा लेने का मोका मिला था। उस समय हमने भारत की एक्ट फार इस्ट नीती की गोश्णा की थी। और परणाम स्वरू रश्यन फार इस्ट के साथ विभिन्दक शेत्रों में भारत का सहयोग बढ़ा है। आज यह नीती भारत और रूस की स्पेशल एंड प्रिविलेज स्ट्रेजिक पार्टरशिप की एक प्रमुक्स तंब बन गई है। फ्रेंड्स चाहे हम इंटरनेस्ट्रल नौर्ड साउथ कोरिडोर की बात करें। चिन्य वल्दी वस्तोक मेरिटाइम कोरिडोर की या नौर्दन सी रूट की भविश्य में। कनेक्टिविटी हमारे समंधों के विकास में महत्वपूर्ण भूमी का निभाएगी। भारत आर्केटिक विश्यों पर रुस्के साथ अपनी भागीदारी को मजबूत करने के लिए इच्छुक है। उर्जा के खेत्र में भी सहयोग की अपार संभावनाएं हैं। उर्जा के साथ साथ भारत में फार्बा और डाइमेंड्स के खेत्रों में भी रश्यन फारिस के महत्वपूर्ण निवेश किये हैं। रूस कोकिंग कोल की सप्लाई के माध्यम से भारतिय स्टील इंडिस्ट्री के लिए एक महत्वपूर्ण भागिदार बन सकता है। हमारे बीच टाइलेंट की मोबिलीटी में भी अच्छा सहयोग बन सकता है। भारतिय प्रतिभा ने विश्व के कई साधन संपनक्षेत्रों के विकास में योगदान दिया है। मुझे विश्वास है कि भारतियों की प्रतिभा और प्रोफेश्नलिजम से रश्यन फारिस में तेजी से विकास आ सकता है। Friends, भारत के प्राचिन सिध्धांत वसुधैव कुटुम कमनेह में विश्व को एक परिवार के रूप में देखना सिखाया है। आज के ग्लोबलाइज वर्ल्ड में विश्व के किसी एक हिस्से की घटनाए पूरे विश्व पर प्रभाव पैदा करती है। यूक्रेन संगर्श और कोविड महमारी से ग्लोबल सप्लाइज चेंज पर बड़ा असर पड़ा है। फूड ग्रेंग, फटिलाइजर और फ्यूइल की कमी विकासिल देशों के लिए बड़ी चिंता की विश्व है। यूक्रेन संगर्श की सुरुवात से ही हमने डिप्लोमसी और डायलोग का मार्ग अपनाने की आवश्रक्ता पर जोर दिया है। हम इस संगर्श को समाप्त करने के लिए सभी शांतिप्रूण प्रयासों का समर्थन करते हैं। इस सम्मन में हम अनाज और फटिलाइजर के सुरक्षित निर्याथ समंदित हाल की सहमति का स्वाध़ भी करते हैं। मैं एक बार फिर राश्पति पुतीन का धन्यवाद करता हूं कि उन्होंने मुझे इस फोरम को सम्मोदित करने का आउसर दिया। और इस फोरम में उपस्तित सभी भागिदारों को हारदिक शुबकामनाय देता हूं। बहुत बहुत धन्यवाद। राश्पति पूतीन, सम्मानित अतिजीगान, नमस्कार। मुझे खुशी है कि वालदीव वस्तोक में आउजित किया जा रहा है साथवे इस्टन इकोनमिक फोरम में आपसे वर्च्वल रूप से जुणने का मोका मिला। इसी महिने व्लादी वस्तोक में भारत के कांसुलेट की स्थापना के तीस वर्च पूरे हो रहे हैं। इस सहर में कांसुलेट खोलने वाला पहला देश भारत ही था। और तब से यह शहर हमारे समंधों के कई माइलस्टोन का साक्षी रहा है। फ्रेंट्स, 2015 में स्थापित किया गया यह फोरम, आज रश्यन फारिस के विकास में अंतराश्य सहयोग का एक प्रमूख वैस्ष्विक मंच बन गया है। इसके लिए मैं राश्पति पुतीन की दुरदर्शिता का अभिनंदन करता हूं और उन्हें बधाई भी देता हूं। 2019 में मुझे इस फोरम में रूबरू हिस्सा लेने का मोका मिला था। उस समय हमने भारत की एक्ट फार इस नीति की गोश्णा की थी। और परणाम स्वरूप रश्यन फारिस के साथ विबिन्नक शेत्रों में भारत का सहयोग बढ़ा है। आज यह नीति भारत और रूस की स्पेशल एंड प्रिविलेज स्ट्रेजिक पार्टरशिप की एक प्रमुक्स तंब बन गई है। Friends, चाहे हम International North-South Corridor की बात करें, चिन्ने वल्दी वस्तोक Maritime Corridor की या Northern Sea Route की भविश में Connectivity हमारे समंधों के विकास में महत्वपूर्ण भूमी का निभाएगी। भारत आर्केटीक विशहों पर रूस के साथ अपनी भागीदारी को मजबूत करने के लिए इच्छुक है। उर्जा के खेत्र में भी सहयोग की अपार संभावनाएं हैं। उर्जा के साथ साथ भारत में फार्बा और डाइमेंड्स के खेत्रों में भी रश्यन फारिस के महत्वपूर्ण निवेश किये हैं। रूस कोकिंग कोल की सप्लाई के माध्यम से भारतिय स्टील इंडस्टी के लिए एक महत्वपूर्ण भागिदार बन सकता है। हमारे बीच टाइलेंट की मोबिलीटी में भी अच्छा सहयोग बन सकता है। भारतिय प्रतिभा ने विश्व के कई साधन संपनक्षेट्रों के विकास में योगदान दिया है। मुझे विश्वास हैं कि भारतियों की प्रतिभा और प्रोफेशनलिजम से रश्यन फारिस में तेजी से विकास आ सकता है। Friends, भारत के प्राचिन सिध्धाम्त वसुधैव कुटुम कमनेह में विश्व को एक परिवार के रूप में देखना सिखाया है। आज के ग्लोबलाइज वर्ल्ड में विश्व के किसी एक हिस्से की घटनाए पूरे विश्व पर प्रभाव पैदा करती है। इंता की विश्व है। उक्रेन संगर्ष की शुरुवात से ही हमने डिप्लोमसी और डायलोग का मार्ग अपनाने की आवश्रक्ता पर जोर दिया है। हम इस संगर्ष को समाप्त करने के लिए सभी शांतिपूर्ण प्रयासों का समर्थन करते हैं। इस संगर्ष में हम अनाज और फर्टिलाइजर के सुरक्षित निर्याथ समंदित हाल की सहमति का स्वाध़ भी करते हैं। मैं एक बार फिर राश्पति पूतीन का धन्यवाद करता हूं कि उन्होंने मुझे इस फोरम को सम्मोधित करने का आउसर दिया। और इस फोरम में उपस्तित सभी भागिदारों को हारदिक शुब कामनाय देता हूं। बहुत बहुत धन्यवाद। इसी महिने व्लादी वस्तोक में भारत के कांसुलेट की स्थापना के तीस वर्ष पूरे हो रहे हैं। इस सहर में कांसुलेट खोलने वाला पहला देश भारत ही था। और तब से यह शहर हमारे समंधों के कई माइस्टोन का साक्षी रहा है। फ्रेंट्स, 2015 में स्थापित किया गया यह फोरम, आज रश्यन फारिष के विकास में अंतराश्य सहयोग का एक प्रमूख वैश्विक मंच बन गया है। इसके लिए मैं राश्पति पुतीन की दुरदर्शिता का अभिनंदन करता हूं और उन्हें बधाई भी देता हूं। 2019 में मुझे इस फोरम में रूबरू हिस्सा लेने का मोका मिला था। उस समय हमने भारत की एक्ट फार इस नीती की गोश्णा की थी। और परणाम स्वरू रश्यन फार इस के साथ विभिन्दक शेत्रों में भारत का सहयोग बढ़ा है। आज यह नीती भारत और रूस की स्पेशल एंड प्रिविलेज स्ट्रेजिक पार्टरशिप की एक प्रमुक्स तंब बन गई है। फ्रेंड्स चाहे हम इंटरनेस्ट्रल नौर्ड साउथ कोरिडोर की बात करें। चिन्ने वल्दी वस्तोक मेरिटाइम कोरिडोर की या नौर्दन सी रूट की भविश्य में। कनेक्टिविटी हमारे समंधों के विकास में महत्वपूर्ण भूमी का निभाएगी। भारत आर्केटिक विश्यों पर रुष्य के साथ अपनी भागीदारी को मजबूत करने के लिए इच्छुक है। उर्जा के छेत्र में भी सहयोग की अपार संभावनाएं है। भारत में फार्बा और डाइमेंड्स के खेत्रों में भी रुष्यन फारिस के महत्वपूर्ण निवेश किये हैं। रूस कोकिंग कोल की सप्लाई के माध्यम से भारतिय स्टील इंडिस्ट्री के लिए एक महत्वपूर्ण भागिदार बन सकता है। हमारे बीच टाइलेंट की मोबिलीटी में भी अच्छा सहयोग बन सकता है। भारतिय प्रतिभा ने विश्व के कई साधन संपनक्षेत्रों के विकास में योगदान दिया है। मुझे विश्वास हैं कि भारतियों की प्रतिभा और प्रोफेशनलिजम से रुष्यन फारिस में तेजी से विकास आ सकता है। फ्रेंड्स भारत के प्राचिन सिध्धांत वसुधैव कुटुम कमनेह में विश्व को एक परिवार के रूप में देखना सिखाया है आज के ग्लोबलाइज वर्ल्ड में विश्व के किसी एक हिस्से की घटनाएं पूरे विश्व पर प्रभाव पैदा करती हैं यूक्रेन संगर्ष और कोविड महमारी से ग्लोबल सप्लाइज चेंज पर बड़ा असर पड़ा है फूड ग्रेंग, फटिलाइजर और फ्यूइल की कमी ही विकांसिल देशों के लिए बड़ी चिंता की विश्व है यूक्रेन संगर्ष की सुरुवात से ही हमने डिप्लोमसी और डायलोग का मार्ग अपनाने की आवश्रक्ता पर जोर दिया है हम इस संगर्ष को समाप्त करने के लिए सभी शांतिप्रुण प्रयासों का समर्थन करते हैं इस सम्मन में हम अनाज और फटिलाइजर के सुरक्षित निर्यात समंदित हाल की सहमती का स्वाध़ भी करते हैं मैं एक बार फिर राश्पति पुतीन का धन्यवाद करता हूँ कि उन्होंने मुझे इस फोरम को सम्मोधित करने का आउसर दिया और इस फोरम में उपस्तित सभी भागिदारों को हार दिक शुब कामनाई देता हूँ बहुत बहुत धन्यवाद राश्पति पुतीन सम्मानित अतिजीगान नमस्कार मुझे खुशी है कि वालदी वस्तोक में आउजित किया जा रहा है साथवे इस्टन इकन्मिक फोरम में आप से वर्च्वल रूप से जुणने का मोका मिला इसी महिने व्लादी वस्तोक में भारत के कांसुलेट की स्थापना के तीस वर्च पूरे हो रहे हैं इस सहर में कांसुलेट खोलने वाला पहला देश भारत ही था और तब से यह शहर हमारे समंधों के कई माइस्टोन का साक्षी रहा है फ्रेंट्स 2015 में स्थापित किया गया यह फोरम आज रश्यन फारिष के विकास में अंतराश्य सहयोग का एक प्रमूख वैस्ष्विक मंच बन गया है इसके लिए मैं राश्पति पोतीन की दुरदर्शिता का अभिनंदन करता हूं और उन्हें बधाई भी देता हूं 2019 में मुझे इस फोरम में करता हूं